Hi Friends, Welcome back to my channel आज की वीडियो में हम जानेंगे कैसे हम एक wedding guest makeup look create कर सकते हैं और मैंने इसी के साथ एक outfit भी शेयर किया है और मैं कुछ ऐसी दिखती हूँ बेना किसी filter के और जिते भी products में आज उसकने वाली stream में रखे हैं तो चले वीडियो शुरू करते हैं और peach makeup look create करते हैं सबसे पहले मैंने अपना एक hydrating primer अप्लाइ किया यह Love Dive by She Glam Collection का Primer है बहुत अच्छा moisturizing primer है आप अपनी पसंद का कोई भी hydrating primer यूज कर सकते हो Maybelline Dewy Finish का Primer भी बहुत अच्छा है क्रास्किन तब गर्स के लिए अपनी प्रेम का अपनी के बाद एक और पोर मिनिमाइजिंग एल्फ का पटी liquid primer यूज किया मेरे जहां पर पोर्स हैं बहां मैंने इसे प्लाइट करता है यह बहुत अच्छा लगता है मुझे इसका texture यूज को मिनिमाइज करता है अब हम आगे बढ़ते हैं और अप्लाइ करेंगे foundation तो मेरी dry skin type है मुझे पसंद है मेरे foundation में एक liquid highlighter या liquid illuminator आड करना तो आज मैंने यूज किया है मार्स का BB cream जी हां BB cream जो की full coverage foundation है मेरे लिए मैंने उसके साथ add किया है lacmica lumi cream तो मैंने सोचा यह करना बिल्कुल अप्रोप्रोप्रेट रहेगा और एक लोई बेस हमें मिलेगा मैंने यूज किया Mac fix plus mini size में था और ऐसा करने से मेरा foundation और liquid illuminator का concoction है उसे blend करने में आसानी होती है यह जो brush मैं आज यूज कर रही हूँ यह Amazon India की website से खरीदा था बहुत आराम से में product को अपने पूरी skin पे spread कर पाती हूँ आपको अगर damp sponge use कर ना पसंदे तो आप damp sponge use करिए but ensure करिए कि आप अपना जो foundation है बहुत अच्छे से blend करें क्योंकि सारा game अपके अच्छे base का है because वह बहुत अच्छा लगेगा अगर आप time देंगे और efforts लगाएंगे तो अब concealer की तरफ बढ़ते हैं मैंने किसी तरेके का color correction नहीं किया है even though मेरी dark circles है मेरे under eyes पे तो उसके लिए मैंने उसके लिए उसके लिए मैंने यूज के है का kind and free concealer in the shade medium उसके अलावा मैंने किसी तरेके का orange और peach color character यूज किया है पर अगर आपको लगता है कि आपको एक करेक्टर की जरूरत है तो definitely आप LA girl का peach color character या orange color character यूज कर सकते हैं darkness को cancel out करने के लिए Never ever skip this step अपने concealer को set करना है चाहे आप dry skin type or oil skin type It is a very important step हमारी eye area काफी नाजुक होती है और वहाँ पर काफी creases होते है तो उसको जब आप concealer से coverage देते हैं तो लाजमी है कि उस concealer को sink होने का chance मिलता है हमारी creases में ऐसा ना हो उसके लिए आपको concealer को set करना चाहिए मैंने eyebrows को फिल किया using Mars Cosmetics eyebrow pencil और वाइट बेस उसके है Beauty Baker ताकि मैं जो आइशादो पैले उसके वह बहुत जादा अच्छा से pigmented color payoff मैं पापा हो आज मैं यूस कर रही हूँ Baby God Peach by Colourpop और ऐसे similar palette Colourpop का नाइका की website पर मिल जाएग आपको and I am using this coral peach shade it's a matte finish eyeshadow इस मैं अपने crease apply कर रही हूँ outer weeper भी apply कर रही हूँ अच्छे से मैं color को build कर रही हूँ and आप देख सकते हैं मैं काफी समय ले रही हूँ product को बार-बार apply कर के build करने के लिए और ऐसा नहीं है कि एक ही बार में आपको जादा color payoff में जागा so that's that अब मैंने palette में से matte brown eyeshadow को लिया है और उसे मैंने concentrate किया है सिर्फ अपने outer weeper ऐसा कने से हमारे eye look को एक depth मैं अभी NYX का glitter primer apply कर रही हूँ यह बहुत important step है ऐसा कने से मेरे metallic eyeshadow को base मलता है और fallout भी कम होता है तो इस palette में से मैंने metallic eyeshadow को pick किया है अब मैं अप्लाइ कर रही हूँ किया अब मैं अप्लाइ कर रही हूँ किया अब मैं अप्लाइ कर रही हूँ का liquid liner this is a brown liquid liner मुझे जरूरत महसूस नहीं हुई कि मैं एक black color का eyeliner क्यूंकि यह peachy soft glam type look है तो मैंने सोचा it is better to apply a brown liquid liner यह liquid liner बहुत अच्छा है sharp wing आप अगर रहा पसंद करते हो this is for you बहुत अच्छा brown है और ऐसा shade नहीं है black towards leaning है it's a proper brown shade and हमारे Indian skin tone को बहुत अच्छे से सूट करता है और यह करी से crack नहीं करता long wearing eyeliner है love the formulation and it's a really good product from a celebrity brand my pink liner both even look I have a hot chocolate shade eye pencil which is a brown color eye pencil by essence cosmetics and I applied it on lower lash line and I didn't want to apply black color because I thought it would be more like eye look so now I am using this shimmer eyeshadow and I am using this shimmer eyeshadow and I am using this shimmer eyeshadow and you can see where I apply it I look very defined as it looks like how many efforts are I am using the sky high mascara by Maybelline I am using the sky high mascara by Maybelline it makes my lashes and volumize I love this mascara and Maybelline is a mascara which I have tried but I don't like it apply any mascara on my upper lashes and lower lashes let's move on and contour the face we will give our face definition it's a very important step and I have made a powder contour product with Dulce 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 Face Dio and I am using this I am using this Swizz Beauty Craze Line apple pie shade blusher Dewy finish cream blusher it's a very good price point it's a very good it's a very good it's a very good it's natural I am using this Mac fix plus mini size I have set makeup I am using this shampoo fizz shade highlighter k-beauty k-beauty is a very good brand indeed this product is really good it gives blinding effect and this product is really good it's a little powdery and I am trying to settle it so I am trying to settle it it's a very good effect overall it's a very good makeup look it was a glam look so I applied a little bit more it's a Sephora color liner rose variant it's a very good makeup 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 pretty comfortable table to use as you can see it was pretty easy to apply this lipstick is L'Oreal matte liquid lipstick it's a new launch a few months ago it was very valid and I picked Snooze Your Alarm shade it's a peachy brown shade it's a good makeup today's eye look if you have a deep peachy brown you can apply a peach toned lipstick you can apply peach yellow tone that's your choice so this is how the whole makeup look has turned out I have not done any filter use either I liked or I liked filter use it's as it is I was filming in natural lighting my makeup look looks like and if you get I will show you in this video because this is how I look and I am in love with the way this makeup look is looking like at the end of the day the makeup look looks like but this makeup look overall I liked wedding season appropriate if you have a bridesmaid or wedding guest you can create this makeup look very easy to do I would say Glowy base and peach first is the color of the year so that's what was in my mind I really wanted to create this look because of that reason as well and I gave an Indian touch so that's what I did and the whole look is looking really good and outfit I have this satin shirt and my skirt is W and I have pearl accessories used from the bag that I bought from the lifestyle store in India overall this look is very good if you like this video subscribe to my channel and I will see you soon in my next one take care bye bye